आपकी उमीदों आली क्लास सुरू हो चुकी है जीरो लेबल बेसिक मैद जहां से आप पढ़ते नहीं बलकि सीखते हैं NCRT पर आधारित क्लास होती है जो कि पूरे भारत देश के हर एक छात्र छात्राओं के लिए महत्तपुर्ड होती है कुछ समझ में आया कहने का मतलब यह कि आपका भविश से तब तक अच्छा नहीं हो सकता है जब तक आप अपने बीते दिनों के बारे में सोचते रहते हैं यानि कि रात अगई सो बात अगई समझ रहे ना कितना भी अच्छा टाइम था या बुरा टाइम था जो भी तगया सो भी तगया अब आगे क्या होगा उसके बारे में सोचिए आज क्या हो रहा है उसके बारे में देखिए और इन्हीं बातों के साथ आज की सुबह की सुरुवात होती आपकी जीरो लेबल यानि की क्लास आठ की महत के साथ साथियों आज हम लोग पढ़ेंगे कुछ थोड़ा फा इस्टेंडर्ट लेबल का है एक कुश्चन अगर कोशिस करोगे तो समझ में आएगा वरना मज़ा आने वाला नहीं है नेमनलिकित आकृतियों में यक्स का मान ग्याद कीजिए लेकिन एक बात पहले बता दूँ डिमोटिबेट ना होना आसान है बहुत आसान है चलिए ये एक आकृति दी गई है इसमें कौण दिये गए है ए बी सी इस्तिरबुच का नाम है इसमें कुछ वाय कौण है अन्ता इसमें अगर हम इस फिगर को देखें तो आप दो चीज देखो इसमें एक तो ये देखो क्या क्या बोल रहे हैं एक ये देखो जिसका नाम हो जाएगा मैं बता दे रहा हूं आपको यहां पर भी यहां पर क्यूँ और थोड़ा सा मैं इसमें से काट रहा हूं ध्यान देना और ये R ये देखो 125 अंस दिया है बोलो दिया है ना मैंने इसमें से निकाल लिया ठीक ध्यान देना दूसरा बैत क्या है साथियों B, A, C B, A, C और ये तिर्भूज देख लो इतना आप लोग देख रहे हो ना और ये दोनों जाकर के क्या करते हैं एक में मिल जाते हैं है ना देखो ये R, A, B या फिर B, A, R ऐसे बोलो ठीक है R, A, B और B, A, C इनमें देखिए क्या है ये दोनों रैकी के यूगमों बना रहे हैं क्या बना रहे हैं रैकी के यूगमों बना रहे हैं और आप जानते हो कि रैकी की युक्म जो होता है वो कितने का होता है इनका यह गुफाल 180 होता है तो बस थोड़ी थोड़ी चीज़ें यहां से मिलती है उन्हीं की साहता से हम लोग बड़ी चीज़ों को प्राप्त करते हैं यहां पर लिखेंगे कोड आर एबी धन बी एए सी इकॉल क्या है 180 अंदर में लिख लिजिए रैकी की युगम आज भाई बहुत जड़ा रहा है यह लिए टोपापा लगा है नहीं तो हो सकता है गड़बड़ हो जाए कुछ तपक जाए समझ रहे ना इतना हो गया अब अगर आप ध्यान दीजिए आर एबी एक बात आपको बहुत छोटी सी बता दूं अगर कहीं ऐसे लिखा है एबी सी कोड़े भी सी ना इसका मतलब यह होता है कि कोड़ बी पर बन रहा है जो लेटर बीच में होता उसी पर कोड़ माना जाता है समझ रहे हो ना तो जैसे यहां पर आरे भी लिखा है तो कौन सा रूट है और एब कि यह रूट है मतलब कोड़ जो बनेगा एवाला माना जाएगा ठीक तो एपर क्या बन रहा है 125 और प्लस कोड़ बी एसी इक्वल कितना है 180 इस तरह से यहां से आप बी एसी निकालोगे 180 माइनस 125 तो सायद 55 डिगरी आएगा 55 आएगा ना क्या आएगा बी एसी 55 आएगा अर्थात कहने का मतलब यह है कि कोड़ ए जो हो कितना आगे 55 बातपकी आगे देखते जाना भी हमें यक्स कमान निकालना है जब तक हम इन सभी जो लटके-लटके कोड़ है बगल में ना जब तक इनको नहीं निकालेंगे तब आध्यक्स कमान नहीं आएगा अब आगे देखना कि इसी तरह से अगर आप आगे करते जाओगे इसी परकार क़ जैसे यह रहा ही कीगों बना रहा है वैंसे देखो यहployное कॉंड बट हो बना रहा ही तरपन के साथा जैसे कॉंड़ा बना रहा था न यह यह वाला भी तो इसी प्रकार कॉंड कॉंड कितना है यह पंचपन यह आएगा Is क्योंकि इस पर भी 125 मन रहा है इस पर भी नेको 125 मन रहा था तो 55 ही आएगा इतना हो गई बात पक्की यानि कि आपका वी वाला जो कॉड़ है वे भी का आएगा कितना आएगा उस और यह बाहर से लिखा यह गर्बन है बाहर तो यह तो फिर अपका बायकूर हो जागा विश्टर यह यह-पच्पन आप ध्यान देना कोंड यक्स निकालना है यक्स एक बाय कोंड है एक परकार से बाहर है ना तो चलो आगे देखते हैं लिखिए तिरभूज ए बी सी में इसको मिटा दे हो गया वीडियो को तुला पीछे लिजिएगा अगर नहीं लिखा तो ठीक है तो याद रखना कोंड के नाम जो है जितने आना है तो पूरा देखिएगा और नहीं समझना चाहते हो ऐसे दर्सन देने आयो तो फिर जा सकते हो कोई लिक्कत नहीं है कि तिरभूज एबी सी में कि एबी सी में कि एबी सी में लिखे और सब्लाइट बंद कर दीजिए अप ठीक कॉड एधन कॉड बी धन कॉड सी कोड A, धन B, धन C, इकोल कितना? 180 मतलब साथ जानते हो ना इसको तो ये तो सिम्पल वाला है मतलब कहने का ये है कि किसी भी तिरभूज के तीनों कोड़ों का यगफ़ल 180 होता है इसको आप जानते हो तो बस चुपके से मान रख लेते हैं एकमान फिप्टी फाइफ है बी कमान फिप्टी फाइफ है तो कोंड़ सी कमान कितना हो जाएगा जोड दो कोंड़ 110 अहांत धन कोंड़ सी गॉल तो हुई नहीं अब वह भी हो जाएगी अब देखो कोने सीबी में a ordinance प्रकार से सी परहए तो बाइबन रहा है ना कोन एसी बी इस उन्म परकार से आप लिख सकते हो हाटिक है कोड़ सकते हो ठीक है कोड़ एसी बी और यह जो बाहर वाला कौन जा रहा है जिसमें यकसफा मिलें है इसे सीधा फिर चाह imperfect only लिख लेते हैं ये ये बीएक रही प्रैकी वंगों बना रहे है क्या करना ये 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 भी रेकिया के ये बन रहा था आर एबी बन रहा था ना उसी तरह से इसे आप ऐसे भी बोल सकते हो यह रहे कि कुमों बना रहा है कौन सा यह आर एक्स पी या फिर नीचे से काउंट कर लो मतलब वही हुआ अब देखना सतर हो गया ना है नोट कर लिजिए हम मिटाने से पहले आपको बोल देते हैं आप लिख लिया करिए अगर नहीं लिख पाते हैं तो वीडियो को थोड़ा पीछे कर लिजिए डबल टच करेंगे ना बगल में स्क्रीन पर तो पीछे हो जाएगा दस भी सिकेंड फिर आपको द बता दिये ना चाहे यह एक से लिख तूँ डारेक्ट हम चाहे यह वाइकोंड वाला पूरा लिखो फिर मतलब वही होगा जाके इक्वल एक्स और सी ब्रेकट में लिख दो रैकी के यूगमू रैकी के यूगमू लिखा है चलिए अभी सी कमान हमने रखा था सत्तर और यह कोंड यक्स इक्वल एक्स और सी तो प्रिये साथियों यह आ जाएगा 180 में से 70 गाटा होगे 110 डिगरी कितना आ गया एक्स कमान 110 यानि कि यह कितना आ गया 110 डिगरी ठीक पादपक की नोट कर लो जल्दी से तो यह आपका पहला सवाल हो गया दूर से आ भी आपके क्या कह रहा है क्या करना ध्यान देना कि कह रहा कि एक सम बहुबुच के परतेक कौन की माप ग्यात की जिए यदी पहला जैनि जिसकी भुजाएं नौ हो मतलब कोई कि एक सम बहुबुच के परतेक कौन की माप बताईए जिसकी नौ भुजाएं हो दूसरा एक ऐसे सम बहुबुच के परतेक कौन की माप ग्यात कीजिए जिसके 15 भुजाएं हो हम दोनों आपको बताएंगे पूरा देखना और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पीविर इस्टडी लहबाद और मैत हासान है दोनों चैनल को यूटूब पर सब्सक्राइब करें और देखते रहें और अगर आप इसे फेस्बुक पर देख रहें तो पीविर इस्टडी के फेस्बुक पेज को तुरंत लाइक कर दें और आप फेस्बु समाएंगे लिख लीजिए लिखिए एक सम बहुभूज के वाह कोणों की माप का योगफल सम बहुभूज के वाह कोणों की माप का योगफल बराबर तीन सु साथ माप का योगफल कितना होता है ये तीन सु साथ हनस होता इसको सब कोई जानते हैं है ना चुकि एक सम बहुभूज के वुजाओं की संख्या कितना है चुकि अब पहले सवाल पर चलते हैं ध्यान देना पहला सवाल सम बहुभूज के भूजाओं की संख्या इक्वल कितना है नौ है अब ध्यान देना इसलिए सम बहुभूज के वाई कोण की माप दिखिए सम बहुभूज के वाई कोण की माप इक्वल तीन सो साथ बटे कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा काट दोगे तो नौ चोग छातिस जीरो यानि कितना आ गया चालिस कितना आ गया फोर जिरो फोर्टी क्लियर ना इतना रोट कर लो जल्दी से फटा फट अभी दूसरा है इसमें याद रखना भाग अगर नहीं लिखा तो वीडियो को थोड़ा पीछे कर लीजिए और वीडियो को बीच में रोंक लिए कर ये स्क्रीन पर टच करके और हां कोई भी वीडियो को यूटूब पर डाउनलोड ना करें हम आपसे एक बिसेस रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि डाउनलोड ना करें नहीं तो फिर हो सकता आगले दिन आपको कलाफ नहीं मिलेगी तो हमारी जिम में दाज नहीं होगी आनलाइन देखिए इंटरनेट सम बहुज के भुजाओं की कि संख्या कितनी हैं पंद्रा लिखो सम बहुज के वाइकोनों की माप 360 ही इतना आप इसमें भी लिख लो दूसरे में भी मुझे ने लिखना है क्योंकि आपने एक बार लिख दिया आप इसको लिखो पहले जल्दी से लिख लिया अब लिखिए चुकि सम बहुज की भुजाओं की संख्या इक्कॉल पंद्रा निचल लिखिए इसलिए सम बहुज के वाइकोन की माप इसलिए सम बहुज के वाइकोन की माप 360 में 15 से भाग दे दोगे तो 15 दूना 30 और 15 चुका 60 इस तरह से आपका कितना आ जाएगा 24 24 डिग्री आ जाएगी है न कोन की माप निकालना तो डिग्री में आएगा तो इस तरह से आपका साथियों यह कुश्चन नंबर दूसरा हो चुका है इकसर साथ सवाल जो है बहुत ही मज़ेदार है अब हम आपके सामने ही मिटाएंगे चौथा अंता कोण दिया है 165 बुजाओं की संख्या निकलना है है ना और हाँ फ्री क्लास के लिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो तुरंद कर लीजिए जिससे आपको सभी फ्री की क्लास मिल सकें और आप घर बैठे देख सको है ना समझे रहो ना कि चलिए इसको मिटाते रहेंगे देरे देरे पहले सवाल लिख देते हैं आप समझने लगो तब मिटाते हैं कि सवाल को हमारे साथ साथ कापी में लिखिए जिससे आपको बोरिंग न लगे एक सम बहुबुज बहुबुज के बुजाओं की संख्या क्याद कीजिए सम बहुबुज के थोड़ा सा रुकना बुजाओं की संख्या ग्याद कीजिए यदि इसका अंता कोड़ एक सो पैसा डिगरी का हो ध्यान देना बागे लिखिए एक सम बहुबुज का परतेक अंता कोड़ 165 हंस का दिया गया है है ना लिखिए आप सभी एक सम बहुबुज का परतेक अंता कोड़ एक सम बहुबुज के वाय कोड़ एक सो पैसा डिगरी का अंता कोड़ सम बहुबुज के वाय कोड़ों की मापों का योगफल वही जो आप जानते हो सभी जानते हो यह स्टेंडर्ड होता है इसमें कोई याद नहीं करना होता है किसी भी सम बहुबुज के वाय कोड़ों का योगफल होता है लिखिए आप सभी जानते हैं चूंकि सम बहुभूज के वाई कोणों का योग फल वाई कोणों का योग इक्वल तीन सो साठंस यह होता है निचे लिखे एक सम बहुभूज के परतेक वाई कोण की माप कितना होगी यही निकालना है तो लिख लेते हैं लिखे एक सम बहुबूज के परतेक वाह कौन की माप देखिए इसमें क्या क्या करना था हमें पता है हमें कौन सा निकालना था बुजाओं की संख्या निकालना था भुजाओं की संख्या तो पहले तो कौनों की माप पाजाए तब भूजाओं की संख्याप आओगे ना लिखिए इसलिए कि संबहुभूज के परतेग वाह कोण की माव वाह मतलब जानते हो ना बाहरी कोण कि वाह कोण और अंता कोण में अंतर होता है कि वाह कोण की माव यह घटा दोगे 180 से कितना 165 इक्वल आ जाएगा 15 डिग्री कितना जाएगा 15 डिग्री ठीक अब वाह कोण कितना आगे 15 डिग्री अब क्या करेंगे देखिए देहां दीजिए अब कुछ संकोच लग रहा है क्या लिखिए इसलिए एक संबहुबूज के बुजाओं की संक्या या फिर की लिख लीजिए की बुजाओं की संक्या देखिए बुजाओं की संक्या के लिए हम जितना उसकी माँ पाई है उसी से भाग दे देंगे 15 से और उसके टोटल योग फल में तो करके देख लो 24 लगवाग आएगा कितना आएगा 24 कितनी बुझाय होंगी अब इस तरह से 24 ठीक ना पाद समझ में आई ना लेकिन कुछ गड़ लग रहा है क्या मुझे भी कुछ कमेंट करके बताईएगा वैसे फिलाल चलिए आगे देखते हैं कि करा कि क्या ऐसा संभा हुपूच संभा है जिसके पर तेक वाहे कोड़ 22 डिग्री के हो बताईए कोई ऐसा संभा हुपूच संभा है जिसके पर तेक वाहे कोड़ 22 डिग्री क्यों हो नहीं ऐसा संभा नहीं क्यों देखिए इसका रीजन है चुकि किसी वाहे कोड़ का योगफल होता है वह 360 होता है इसे सभी जानते हैं तिरभूच के तीनों अंता कोड़ का संभा होता तो कौन सी कंडिशन होती पता है ध्यान देना कि 360 को 22 विभाजित करना चाहिए जितने भी मतलब वाहे कोड़ आप लोग बनाना चाहते हैं कोई भी बना लीजिए लेकिन उस से उस नंबर से 360 कटना चाहिए बात समझ रहो ना अगर अनता कोड़ की बात करें अन सब्सक्ता है बिल्कुल सकता है योगफल एक 60 का होता है तो एक हिए अगे इसको काट की ओना यगा मतलब 60-60 हंस के होगा इसके दो गुना दिवाइब हो रहा है ना ठीक ना चुकि यह कितना आ रहा है आपको पता है कि तीन कोण बनेगे 60-60 के जोड़ों 100C होगा एक सशी होगा ना तो उससे डिवाइड होना चाहिए बस इतना जान लो इससे कोई मतलब नहीं है तीस आरा कितना रहा है उससे डिवाइड होना चाहिए ठीक ना और वह तीन आएगा माफ़ी जाते सॉरी तीन आएगा थोड़ा फा टाइम भी ज़्यादा हो रहा है और आपकी क्लास ओबर होती है अब आज क्लास नहीं वसे ये रातरी के काफी ज़्यादा समय हो गया है आप इस क्लास को सुबह देख पाएंगे तो साथियों आपने बीचारों को जरूर कमेंट करिएगा अगर कहीं भी आपको क क्लिक के भेजिएगा इसके अलावा अगर आप पेड कोर्स करना चाहते हैं तो यह तो यूटूब पर आपको जो मिल रहा है से देखी सकते हैं एक जिम्मेदारी के साथ आपको कम्पलीट क्लास दी जाएगी इसके लिए आप इस वर्टसप नंबर पर चैटिंग कर सकते है फिर आपको कम्पलीट क्लास मिलेगी और उसके लिए आपको कुछ जोइनिंग चार्ज पेमेंट करना होगा ज्यादा जानकारी के लिए आप नंबर पर चैटिंग कर सकते हैं मिलते हैं फिर अगली क्लास में तब तक के लिए आपको बहुत बहुत सुक्री है धन्यवाद इन्ही बातों के साथ जैहिंद अगली क्लास आपकी 6 बज़े से लाइप जूड़ना नहीं भूलिएगा और लाइप तभी जूड़ पाओगे जब सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आन करके रखोगे और हाँ टेली ग्राम पर आप हमारी सभी लगए क्लास के लिए आप पोटेली ग्राम पर फी वीर सटडी लिख करके सर्च करें और चनल को फ्री में करें श्क्री है प्यक्राम अंट डाउन्लोंड करें नंबर ढालका वेरिफाइख करें उसके बाद वहां पर टेली ग्राम ए श्बाद चोडियेगां पीब्यार सवक्री अञान